ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघवराम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल आप और आपका भविष्य कार्यक्रम में एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि की महिलाओं के वर्ष 2024 के बारे में। आपका वर्ष 2024 कैसा जाएगा, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, आपका आपके संतान के साथ कैसे संबंध रहेंगे, आपका आपके पति से कैसे विचार मिलेंगे और आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, साथ ही कार्य क्षेत्र में आपको कितनी सफलता मिलने वाली है। अब चूँकि मिथुन राशि की महिलाओं का जो वर्ष प्रारंभ हो रहा है, तो आपके वर्ष के प्रारंभ में मिथुन राशि का स्वामी बुध होता है। बुध आपके छठे रोग शत्रु कर्ज स्थान में बैठा हुआ है, शुक्र के साथ बैठा हुआ है। यह आपके लिए एक प्रकार से वर्ष के प्रारंभ में थोड़ा आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए, खान पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए। अगर आप किसी से लेन देन कर रही हैं तो यहाँ पर आप सतर्क रहिए, क्योंकि आपको इस वर्ष अगर आप किसी को धन देती हैं तो अच्छी तरह सोच विचार कर दीजिए। साथ ही साथ ये देख महसूस करके दीजिए कि अगर ये धन ना भी मिला तो आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान होने वाला नहीं है, क्योंकि वर्ष का प्रारंभ ही वर्ष के पूरे वर्ष का एक सर्वेक्षण होता है। तो शुरुआत में आपको जो सतर्कता बरतनी चाहिए, ये लगभग आपको आगे चलकर भी ध्यान रखना चाहिए। अब चूँकि मिथुन राशि की जो महिलाएं होती हैं, ये बड़ी मृदुल भाषी होती हैं, दिल की हृदय की कोमल होती हैं, दूसरों के दुख तकलीफ में सहायता करने में तत्पर होती है। तो इसलिए आप किसी की सहायता जरूर कीजिए, लेकिन लालच में अधिक धन किसी को कर्ज इत्यादि देते समय अच्छी तरह सोच विचार कर ही आप कदम उठाइए। वाणी भाव, धन भाव, कुटुंब। अब चूंकि आपके वाणी धन भाव का स्वामी चंद्रमा आपके तीसरे पराक्रम घर में बैठ रहा है, तो इसलिए आप अपने परिवार के लिए बहुत कुछ करने का प्रयास करेंगी। परिवार के लिए आप कोई भी अपने सुख सुविधा में कमी भी ला सकती हैं। साथ ही आप अपने घर के लिए भाग दौड़ भी करेंगी, ये भाग दौड़ आपके लिए सफल रहेगा। आपके परिवार में कोई शुभ कार्य भी होने का योग बन रहा है। साथ ही यह भी है कि आपके परिवार के लोग, विशेषकर आपके भाई बहन, आपको विशेष सहायता करेंगे।
अब यह बात अलग है कि चूँकि चंद्रमा सवा दो दिन ही एक राशि में रहता है, परंतु वर्ष के प्रारंभ का यह सर्वेक्षण आपको ये बता रहा है कि यह वर्ष आपके लिए उत्तम जाने वाला है। आप अपने कार्य के लिए, धन के लिए जो भी प्रयास करेंगी उसमें आपको सफलता मिलेगी, धन की प्राप्ति भी होगी और मन भी आपका प्रसन्न रहेगा। भाई स्थान, पराक्रम स्थान। अब आपके भाई पराक्रम स्थान का स्वामी सूर्य आपके सप्तम जीवन साथी पति के घर में बैठा हुआ है, इसलिए आपका पति के साथ किसी बात पे वैचारिक मतभेद आ सकते हैं। यहाँ आपको विशेष सावधानी रखनी चाहिए। पति के साथ किसी भी प्रकार के विवाद से आप बचिए, क्योंकि सूर्य मंगल के साथ भी बैठा हुआ है। एक प्रकार से ये देखा जाए कि आपका जो शुरुआती कुंडली है ये 6 फरवरी 2024 तक मांगलिक बन रही है। यहाँ आपको जनवरी और फरवरी के महीने में अपने पति से जहाँ तक हो सके, अगर आपका पति क्रोध में कुछ बात आपको बोल भी दे तो आपको अपनी सहन शक्ति दिखानी चाहिए, धैर्य का परिचय देना चाहिए। पति से विवाद करने से आप दोनों का नुकसान हो सकता है, इसलिए इस वर्ष आप अपने पति से बिल्कुल विवाद ना करें। जहाँ तक है दो बात गम खाएं, इससे आपका पारिवारिक जीवन बहुत सुखद और अच्छा व्यतीत होगा। माता मित्र मकान सुख भाव। अब चूंकि आपके माता मित्र मकान में केतु बैठा हुआ है और आपके माता मित्र का स्वामी बुध आपके छठे घर में बैठा हुआ है, तो घर में किसी बात पे आपको मानसिक बेचैनी हो सकती है। मित्र के साथ किसी तरह के आपके मतभेद हो सकते हैं। अगर आप कोई वाहन इत्यादि खरीदना चाहती हैं तो अच्छी तरह से कागजात देखकर फिर उस पर आप साइन कीजिए। साथ ही अगर आप घर मकान कुछ लेना चाहती हैं तो अच्छी तरह से जांच पड़ताल करके ही आप पैसा इन्वेस्ट कीजिए। संतान भाव, विद्या भाव। अब चूंकि इस वर्ष के प्रारंभ में आपके संतान विद्या भाव का स्वामी शुक्र आपके छठे रोग शत्रु कर्ज स्थान में बैठा हुआ है। वर्ष के प्रारंभ में आपके संतान के स्वास्थ्य में कुछ गिरावट आ सकती है, बच्चे चिड़चिड़े हो सकते हैं, पढ़ने में उनका थोड़ा मन कम लगेगा, लेकिन इसमें कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही शुक्र आपके सप्तम घर में पति के घर में जाएगा, आपके बच्चे ठीक-ठाक पढ़ाई लिखाई करने लगेंगे और विशेषकर फरवरी के महीने से आपका समय अच्छा शुरू होने जा रहा है।
आप अपने जिन महिलाओं को बच्चे होने में किसी तरह की समस्या है तो ये वर्ष आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होने वाला है। एक मई 2024 तक गुरु आपके लाभ घर में बैठ के आपके संतान घर को देख रहा है, तो जी इसलिए आपको संतान की प्राप्ति का योग बन रहा है। अगर आपके बच्चे कोई परीक्षा इत्यादि में बैठने की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित तौर पे उनको सफलता मिलने का योग बन रहा है। साथ ही आपके बच्चे से आपके संबंध मधुर रहेंगे। अगर आप कोई पढ़ाई लिखाई की तैयारी कर रही हैं, कोई परीक्षा की तैयारी कर रही हैं, तो निश्चित तौर पे आपके लिए ये वर्ष अच्छा जाने वाला है। रोग शत्रु कर्ज। अब चूंकि मिथुन राशि की महिलाओं को मैंने एक बार एक बार विशेष कर बोला है कि इस वर्ष आपको अपने पति के साथ संबंध बहुत मधुर रखने चाहिए। क्रोध तो कदापि करनी ही नहीं चाहिए, और जहाँ तक हो सके पति अगर कोई क्रोध कर भी ले तो आप अपना बड़ा दिल दिखाते हुए पति को एक प्रकार से क्षमा कर दिया, ध्यान नहीं दिया, ऐसा करके आप अपने पारिवारिक कलह को बिल्कुल आगे बढ़ने मत दीजिए। जितना प्रेम के साथ आप अपने पति के साथ रहेंगी उतना ये जीवन आपके लिए बहुत अच्छा साबित होने जा रहा है। आपके पति के स्वास्थ्य में कुछ गिरावट आ सकती है, इसलिए आप अपने पति के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखिए। सप्तम स्थान वैवाहिक सुख पति स्थान। अब आपके सप्तम स्थान का स्वामी गुरु आपके लाभ घर में बैठा हुआ है, इसलिए जिन महिलाओं की शादी इत्यादि में विलंब हो रहा है उनके लिए ये वर्ष बहुत उत्तम साबित होने वाला है। आपका मन चाहा अच्छा घर में बातचीत होगी, शादी होगी। अगर आप व्यापार बिजनेस कुछ करना चाहती हैं तो आप अपने काम में आगे बढ़िए, आपको अपने कार्य में पूरी सफलता मिलने जा रहा है। नौकरी इत्यादि के लिए भी अगर आप प्रयास कर रही हैं तो उसमें भी आपकी उन्नति होने का योग बन रहा है। अष्टम घर दुर्घटना मृत्यु स्थान। अब अष्टम घर का स्वामी आपके भाग्य स्थान में है, तो इस वर्ष आपको तीर्थ यात्रा इत्यादि करने का अवसर मिलेगा। तीर्थ यात्रा के दौरान आप सावधान रखिए, चोर उचक्कों से बिल्कुल विशेष सावधान रखिए। जहाँ तक हो सके कोई जल्दबाजी भड़बड़ी में कोई भी सामान खरीद फरोख्त करने से बचें। जो बहुत ज़रूरी है वही आप तीर्थ यात्रा के दौरान खरीदिए। जहाँ तक हो सकता है कि आपके साथ गलत सामान मिल जाए या उस सामान की कीमत कोई अधिक ले ले, इस बात का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। भाग्य स्थान, धर्म स्थान।
पूजा पाठ। अब चूँकि भाग्य स्थान का स्वामी शनि भाग्य स्थान में बैठा हुआ है, इसलिए आप इस बात का ध्यान रखिए कि ये आपके जीवन के लिए बड़ा अच्छा साबित होने जा रहा है। अब चूँकि शनि 1 जुलाई 2024 से वक्री यानी उल्टा हो जाएगा, इस दौरान आप तीर्थ यात्रा करने का विचार बनाएँगी, लेकिन जुलाई के बाद कोई ना कोई उसमें रुकावट, विघ्न इत्यादि आ सकती है, लेकिन आप अपने प्रयास में सफल होंगी। अगर आपने ठान लिया कि हमको ये तीर्थ यात्रा करना है, यहाँ जाना है, तो निश्चित तौर पे आपकी यात्रा शुभ और मंगलकारी होगी। कर्म स्थान, पिता स्थान, मान सम्मान, प्रसिद्धि। अब आपके कर्म स्थान, माता पिता के स्थान में राहु बैठा हुआ है। आपको अपने अधिकारियों से किसी बात पर मनमुटाव हो सकता है, लेकिन यह है कि आपका नुकसान आपका अधिकारी नहीं कर पाएगा। आपका पदोन्नति इत्यादि होनी है, थोड़ा विलंब से होगा, लेकिन आप धैर्य का परिचय दीजिए। यह वर्ष में आपके पदोन्नति का योग भी बन रहा है। साथ ही ये भी कह रहा है कि आप अपने अधिकारियों पर अपना दबदबा कायम रखेंगी। आपके जो भी विचार हैं, प्लान है, वो कामयाब होंगे। जिन महिलाओं को नौकरी इत्यादि के लिए बार बार भटकना पड़ रहा है, उनके लिए ये वर्ष अच्छा साबित होगा। नौकरी आदि के क्षेत्र में आपको विशेष सफलता प्राप्त होगी। लाभ स्थान, बड़ा भाई। अब चूँकि लाभ स्थान में गुरु बैठा हुआ है, इसलिए अगर आप व्यापार बिजनेस कर रही हैं तो आपको भरपूर लाभ मिलेगा। साथ ही आपके पति की भी पदोन्नति इत्यादि होने का योग बन रहा है। पति के साथ आपके संबंध विशेष मधुर रहेंगे। अब चूँकि 1 मई 2024 से गुरु आपके व्यय भाव में बारहवें स्थान में जा रहा है, इसलिए आप विशेषकर ज़्यादा खर्च इत्यादि से बचें। जितना धन आप बचा के रखेंगी, यह आपके लिए आगे चलकर बहुत लाभदायक सिद्ध होने वाला है। व्यय स्थान। अब चूँकि व्यय स्थान, खर्च स्थान, यात्रा स्थान का स्वामी शुक्र आपके छठे घर में बैठकर आपके व्यय स्थान को देख रहा है, तो आपको इस वर्ष यात्रा करने का अवसर प्राप्त होगा। यात्रा एक से अधिक बार आपको करने का अवसर आएगा। इस दौरान आपका धन व्यय भी होगा, लेकिन धन व्यय होने के बाद भी आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपको किसी तरह का कोई तनाव नहीं महसूस होगा। यात्रा के दौरान थोड़ा फिजूल खर्ची पर आप बिल्कुल ध्यान रखिए। जितना हो सके आप बिल्कुल फाल अधिक खर्च करने से बचिए।
क्योंकि इस वर्ष मिथुन राशि की महिलाओं का को अगर इनके काम में किसी तरह की रुकावट आ रही है, जैसे कि आपके संतान होने में कोई रुकावट आ रही है, शादी में कोई रुकावट आ रही है, या आप बार बार कोई कार्य कर रही हैं, सफलता नहीं मिल रही है तो आपको गणेश जी की पूजा करनी चाहिए और ओम गंग गणपतये नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। पन्ना रत्न धारण करने से भी आपको विशेष सफलता मिलेगी। और ये भी इस वर्ष में निश्चित है कि अगर आपको संतान इत्यादि में कोई समस्या है तो निश्चित है कि एक मई 2024 तक आपको कोई शुभ समाचार अवश्य प्राप्त होगा। चूँकि शनि एक जुलाई 2024 से बकरी हो जाएगा और ये 19 नवंबर 2024 को पुनः मार्गी होगा। शनि आपके भाग्य स्थान में बैठा हुआ है तो आप भाग्य पर भरोसा कीजिए, परंतु कर्म प्रधान ये वर्ष आपका है, इसलिए जितना आप मेहनत करेंगी उतना अधिक धन की प्राप्ति होगी और कार्यों में सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आज मैंने आप लोगों को मिथुन राशि की महिलाओं के वर्ष 2024 के बारे में जो बताया है, मुझे आशा है कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना मत भूलिए। नमस्कार।